हेलो ऑल फ्रेंड्स, welcome back to my YouTube channel. So friends, मेरा नाम है पंकज भट्ट और आप देख रहे हैं फ्रेंड्स Technical Bhattji. दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है कि common service sentar लेने में आपको कितने पैसे कितने पैसे आपके लगते हैं, ठीक है। common service centre CSC जिसे बोलते हैं, e government services private limited एक जो एक कंपनी है, इस पर आपको रजिस्ट्रेशन करने के कितने पैसे आपको लगते हैं मैं आपको इस वीडियोज़ में बताऊंगा। इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिए। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करने स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स मैं हमेशा की तरह आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, आप हमारे इस YouTube channel technical Bhatt ji YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर करें और एक लाइक ज़रूर कर दें फ्रेंड्स, ताकि मुझे लगता है फ्रेंड्स जितने आप लाइक करेंगे तभी हमारा आगे को इस वीडियो बनाने का स्कोप बनता रहेगा, ठीक है। और कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कीजिए, आपकी कोई भी सहायता करनी है हम आपके लिए फ्रेंड्स यहाँ पर सहायता करेंगे। बहुत सारी मैंने सहायता की है, हर किसी को मैं यहाँ पर सहायता करता हूँ। तो यहाँ पर आप फ्रेंड्स इस इस पोर्टल्स पर आ जाएंगे आप, इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, C S C government C S C G O V dot in. जाने के बाद आपको यहाँ पे ये पोर्टल्स ओपन हो जाएगा। फिर आपको नीचे यहाँ पे नीचे देख सकते हैं आप इसमें इसमें कौन कौन सी सर्विसेज आपको देखने को मिल जाती है, मैं आपको थोड़ा सा ये बता देता हूँ। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको सारी सर्विसेज इसके अंदर मिल जाती हैं। एल आई सी कर सकते हैं आप, बी बी पी एस की आ, आ, सारी सर्विसेज दे सकते हैं और बिजली का बिल जमा, पूरी सर्विसेज इसके अंदर मिल जाती हैं। गवर्नमेंट भी प्राइवेट भी, जो भी सर्विसेज आपको लेनी है CSC के अंदर ही, बिना CSC के आप कुछ भी नहीं कर सकते, क्योंकि आने वाले समय में सब कुछ डिजिटल होने वाला है, सब कुछ ऑनलाइन होने वाला है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ थोड़ा सा नीचे करके आ, इसमें कैसे आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और कितनी फ़ीस ले रहे हैं ये लोग। टीईसी का रजिस्ट्रेशन करने के बाद इसमें कितने पैसे आपको पड़ते हैं। बिना टीईसी के रजिस्ट्रेशन फ्रेंड्स नहीं है अभी यहाँ पर, जब तक आप टीईसी का रजिस्ट्रेशन नहीं करते तो आपका CSC में रजिस्ट्रेशन नहीं हो सकता है। यह मैं आपको यहाँ पर साफ बताता हूँ। ये पहले स्टेप की बात कर रहा हूँ CSC वैली की। उसके बाद आपको नीचे यहाँ पर थोड़ा सा नीचे ले चलता हूँ मैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं CSC नेटवर्क साइड में CSC registration लिखा हुआ है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद फिर हम यहाँ पे थ्री डॉट में क्लिक करेंगे, ये देख सकते हैं आप। अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे, न्यू रजिस्ट्रेशन में फिर क्लिक करेंगे। आगे बढ़ते हैं, आपको यहाँ पर CSC registration valid your email ID and mobile number बोल रहा है। सिलेक्ट एप्लीकेशन टाइप्स, अब यहाँ पे हमें कौन से वाले में रजिस्ट्रेशन करना है, ये हमारे पास चार स्टेप आ चुके हैं। तो हमें यहाँ पे CSC वैली चाहिए, हमें CSC ID लेनी है, एसएसजी ग्रुप नहीं लेना है, आरडीडी सर्विसेज नहीं लेनी है, ओनली हमें CSC का रजिस्ट्रेशन करना है। तो हम यहाँ पे पहले वाले में क्लिक कर देते हैं। अब हमें यहाँ पे बिना टीईसी सर्टिफिकेट के यहाँ पे CSC का रजिस्ट्रेशन नहीं हो सकता। जब तक आपका ये यहाँ पे टीईसी सर्टिफिकेट चाहिए तभी आपका यहाँ पर रजिस्ट्रेशन हो सकता है।
तो जैसे कि आप लोगों को पता है टीईसी का रजिस्ट्रेशन मैं आपको दिखाता हूँ कितने रुपए का है, तभी आपका इसमें आगे का प्रोसेस हो पाएगा, नहीं तो नहीं हो पाता है। जब तक आप इस एग्जाम को कंप्लीट नहीं करते, इसका रजिस्ट्रेशन की फ़ीस नहीं भरते हैं, तब तक आपका यहाँ पर कुछ नहीं होने वाला है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, मेरे पास एक स्क्रीनशॉट पड़ा हुआ है कि उसमें कितने पैसे टीईसी में पड़ते हैं, आ, उसके हिसाब से आप यहाँ पे इसमें रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो थोड़ा सा मैं आपको वो स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ। आप ये मेरे पास एक स्क्रीनशॉट देख सकते हैं, जैसे कि आपने स्क्रीनशॉट देखा, यहाँ पे ऑर्डर नंबर आ गया, अमाउंट्स आ गया, टोटल अमाउंट्स आ गया, payment information, debit card, credit card, net banking and UPI और रूप रूप पे, वीज़ा वगैरह ये यहाँ पर ये दिखा रहा है। तो हमें यहाँ पे इसे रजिस्ट्रेशन करने के लिए फ्रेंड चौदह सौ उनासी रुपये पे करना होता है, तभी हमें यहाँ पे CSC पे रजिस्ट्रेशन हो पाएगा, नहीं तो नहीं हो पाएगा। ये मोस्ट यहाँ पे बहुत बढ़िया बात फ्रेंड्स मैं आपको बता रहा हूँ। जब तक आप टीईसी में रजिस्ट्रेशन नहीं करते तब तक आपका यहाँ पे CSC पे रजिस्ट्रेशन नहीं हो सकता है। उससे पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पे चौदह सौ उनासी रुपये पे करना होगा, यूपीआई के थ्रू या नेट बैंकिंग के थ्रू, डेबिट कार्ड के लिए कुछ भी करके आपको चौदह सौ उनासी वो तो अस्सी रुपये ही आपको पे करना होगा, तभी आपका यहाँ पे आपका वो आईडी, यूज़र आईडी और पासवर्ड मिलेगा। किसका, टीईसी का। टीईसी का मिलने के बाद आप वहाँ पे एग्जाम वगैरह देंगे, अपना ट्रेनिंग वगैरह करेंगे, तभी आपका वहाँ से सर्टिफिकेट डाउनलोड होगा, तभी जाके CSC पर रजिस्ट्रेशन हो पाएगा। ये मोस्ट आपको बहुत बढ़िया चीज़ मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ फ्रेंड्स। तो इस टाइप से आप इसको आ, कर सकते हैं। और अधिक जानकारी के लिए फ्रेंड्स आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, हम आपकी हेल्प जरूर करेंगे। किसी भी प्रकार की सहायता के लिए लाइक ज़रूर कर दें फ्रेंड्स, और हमारे इस वीडियोस को शेयर ज़रूर करें, ताकि और भी बहुत सारे लोग हैं जो CSC पे रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, लेकिन उन्हें यहाँ पे पता नहीं रहता है कि ये कितने का है CSC वैली रजिस्ट्रेशन। वो सोचते हैं कि फ्री में हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है फ्रेंड्स। आप कुछ नए अपडेट आ चुके हैं CSC के तरफ से, जैसे कि मैंने आपको दिखाया वहाँ पे CSC वैली के लिए तो टीईसी का सर्टिफिकेट नंबर मांगते हैं, वो नंबर आपको ऑनलाइन यहाँ पर अपना एग्ज़ाम कराते हो तभी आपको एक सर्टिफिकेट मिलता है, वो सर्टिफिकेट को आप वहाँ पे लगवा सकते हो, तभी आपके पास एक CSC की आईडी हो सकती है और आप उस CSC की आईडी से अपना शॉप ओपन कर सकते हो, common service centre ओपन कर सकते हो, ठीक है। आ, तो सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स। मिलते हैं आपको जल्दी अगले टॉपिक के साथ अगली वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू, जय हिंद, जय भारत ऑल फ्रेंड्स, thank you.